Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग pharmacotherapeutics का लास्ट चैप्टर, ठीक है ना। लास्ट चैप्टर क्या है यहाँ पर? womens health. कुछ कॉमन बीमारियों को लेकर के तीन बीमारियां हैं, तीन डिजीज हैं जिसको हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। पता भी होनी चाहिए, बहुत कॉमन है ये। पहली है polycystic ovary syndrome, PCOS जिसको हम बोलते हैं। पॉलीसिस्ट, पॉली मतलब बहुत सारे, सिस्ट मतलब गांठे टाइप, ठीक है। ओवरी सिंड्रोम, ओवरी के अंदर बहुत सारी गांठें टाइप सी हो जाती है, जरूरी नहीं कि हो ही, लेकिन वो गांठें कई बार वो गांठें जैसी दिखाई पड़ती है, उसके अंदर पानी भरा होता है, लेकिन वो सिस्ट जैसी रहती है, मतलब उनको सिस्ट बोलते हैं इसलिए हम लोग, ठीक है ना। तो आप देखें जरा यहाँ पे इसको क्या है इसके अंदर। तो polycystic ovary syndrome PCOS की अगर हम बात करें तो डेफिनेशन से स्टार्ट करें तो डेफिनेशन क्या बोलती है? तो डेफिनेशन कहती है polycystic ovary syndrome PCOS is a hormonal imbalance. One marks question यहां हम नोट करेंगे, क्या है ये? हार्मोनल इम्बैलेंस। किसकी वजह से होता है? हार्मोन की गड़बड़ी की वजह से होता है। That occurs when your ovary, ये तब होता है जब तुम्हारी ओवरी जो होती है, ठीक है, the organ that produce and release eggs. Ovary क्या होती है? वो ऑर्गन जो बनाती हैं और रिलीज करती हैं अंडों को, एग्स। क्रिएट एक्सेस हार्मोन, और वो हार्मोन भी कौन सा होता है? एंड्रोजन। ये वो प्रॉब्लम है जब आपकी ओवरी एंड्रोजन की मात्रा बहुत ज्यादा क्वांटिटी में बनाने लगती है, जितनी होनी चाहिए उससे भी ज्यादा, ठीक है ना। तो यहां पर मैं तुम लोगों को एक चीज मैं सजेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों को एचएपी में मेंस्ट्रुअल साइकिल जो था अगर उसको पढ़ लिया है अच्छे से और भूल गए हो तो वापस से रिवाइज कर लो, क्योंकि यहां वुमेन्स की जो डिजीज पढ़ेंगे हम लोग यहां पर उसका यूज होने वाला है, ठीक है ना। ओके, एज ए रिजल्ट, क्योंकि एंड्रोजन ज्यादा निकलता है, as a result people with PCOS often have irregular menstrual cycle, उनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल बिगड़ जाती है, कोई डेट फिक्स नहीं रह जाती है। मिस्ड पीरियड, पीरियड कई बार मिस हो जाएंगे, पता चला एक महीने नहीं हुए, दो महीने नहीं हुए। एंड अनप्रेडिक्टेबल ओव्यूलेशन, और कब हो जाएगा ओव्यूलेशन पता नहीं है। जैसे ओव्यूलेशन की अगर तुम लोगों को साइकिल पता है मेंस्ट्रुअल साइकिल की, तो जो आइडियल कंडीशन है कि फोर्टीन्थ डे में जाके ओव्यूलेशन हो जाता है, ट्वेल्व से फोर्टीन डे में जाकर के। बट यहाँ पे अनप्रेडिक्टेबल हो जाएगा, कब ओव्यूलेशन हो रहा है पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। इसलिए मैंने कहा अब ओव्यूलेशन की बात आई, ये हमने कहां पढ़ा था? मेंस्ट्रुअल साइकिल में पढ़ा था, एचएपी में पढ़ा था, ठीक है। इसीलिए मैं इसको कह रहा हूं कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जिन लोगों को नहीं पता, वीडियो यहीं पॉज कर दें, उसको अच्छे से एक बार देख लें, वो सारे टर्म्स यहां आने वाले हैं बेटा, ठीक है ना। आगे आते हैं, स्मॉल फॉलिकल्स, फॉलिकल का जिक्र भी था, है ना, जब हमने उन लोगों ने क्या पढ़ा था, ऊजेनेसिस वगैरह पढ़ा था, ठीक है। तो वहां पर आ, ये फॉलिकल्स का जिक्र था। तो फॉलिकल्स क्या होते हैं, जो एक जो आगे जाकर के अंडे बना देते हैं, उन्हीं के अंदर अंडे बनते हैं एक तरह से। तो फॉलिकल के सिस्ट होते हैं या फ्लूइड फिल्ड सैक, सैक मतलब होते हैं छोटे छोटे pouches, pouch with immature egg, ठीक है ना। फ्लूइड फिल्ड सैक या फिर हम ये कहेंगे फ्लूइड फिल्ड सैक, ऐसे पाउच होते हैं, इसके अंदर इमेच्योर एग, एग जो पूरी तरीके से मैच्योर नहीं हुए हैं, पूरी तरीके से बने नहीं है, वो बहुत सारे छोटे छोटे फॉलिकल्स उसके अंदर क्रिएट हो जाते हैं, ठीक है। May be visible on your ovaries on ultrasound, ultrasound में दिखाई दे सकते हैं due to lack of ovulation, क्योंकि अब इसके अंदर एग पूरा मैच्योर नहीं हुआ है तो ओव्यूलेशन तो हुआ ही नहीं, यानी कि अंडा बाहर तो आएगा नहीं। ओव्यूलेशन क्या होता है, वह प्रक्रिया जब फॉलिकल से यानी कि ओवरी से एग बाहर निकल आता है, तो वो होता ही नहीं, तो वो वहीं का वहीं रह जाता है। तो हम लोग देख सकते हैं जब लैक ऑफ ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन नहीं होता है तो एक टर्म बोली जाती है एन ओव्यूलेशन। बात समझ में आ रही है? टर्म्स है बेटा सारे वन मार्क्स क्वेश्चन है तुम्हारे। However despite the name polycystic, polycystic नाम होने के बावजूद you don't need to have cyst on your ovary. जरूरी नहीं कि गांठ, गांठ मतलब जैसे प्रॉपर मांस की गांठ होती है, ऐसी गांठ जरूरी नहीं कि ऐसी गांठ हो, ये फ्लूइड फील्ड दिखाई पड़ता है ना, इसके अंदर पानी से भरा होता है, उसी को हम लोग सिस्ट बोल देते हैं यहाँ पर। On your ovaries to have PCOS, तो कह रहा है जरूरी नहीं है कि गांठें हों तुम्हारी ओवरी में। The ovary cyst are not dangerous और पेनफुल, ये ना डेंजर होती है ना पेनफुल होती है, ठीक है ना। PCOS is one of the most common causes of infertility in women. भाई जब अंडा बन ही नहीं रहा है तो फर्टिलिटी कहां से होगी, ठीक है। हम देख सकते हैं यहाँ पर एक डायग्राम लिया है मैंने, फैलोपियन ट्यूब है, ये ओव्यूलेशन है, ये फॉलिकल है तुम्हारा, दिस इज फॉलिकल, इसके अंदर ये एग बन रहा है, बन रहा है, बन रहा है और ये एग बाहर आ गया, ओव्यूलेशन हो गया। यहां देखो ये फॉलिकल बड़े तो, लेकिन इसके अंदर से अंडे बाहर नहीं आए, तो बहुत सारे ऐसा लग रहा है बहुत सारे सिस्ट से आ गए, यहाँ पर फ्लूइड भरा हुआ है, तो that is called polycystic ovary. Clear है बातें? तो फिर कह रहा हूं ये, ये वाली प्रोसेस जिनको समझ में नहीं आ रही है बेटा प्लीज मेंस्ट्रुअल साइकिल को जाके पढ़े ताकि ये बिल्कुल एग्जैक्ट दिमाग में सेट हो जाए, अदरवाइज दिक्कत आएगी थोड़ी सी। अब इसकी एटियोलॉजी की बात करें तो कह रहा है या कह रहे हैं मतलब जो अब तक आह, हम लोगों ने जाना है, मतलब जो हमारी साइंस ने जाना है, वो एग्जैक्ट कॉज तो नहीं जान पाई PCOS का, अननोन है। There is evidence that genetics play a role, यहां पर एक प्रूफ है कि जीन्स रोल प्ले करते हैं, लोगों के जीन्स में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कई बार। Several other factor, most importantly कुछ और भी फैक्टर्स हैं जिसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ओबेसिटी, मोटापा, also play a role in causing PCOS। मोटापा भी एक क्या है, इसका एक कारण है। तो अगर हम बात करें एटियोलॉजी को, जो अब तक का हमारा एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन जो जो हम लोगों ने कारण जाने हमारी साइंस ने अभी तक, तो कारण क्या क्या है, higher level of male hormone, एक तो एंड्रोजन का बढ़ जाना बॉडी में, high androgen level prevent your ovaries from releasing egg. जब एंड्रोजन लेवल हाई होता है तो ओव्यूल बाहर नहीं निकल पाता, मतलब एग बाहर नहीं निकल पाता है, which causes irregular menstrual cycle, जिसकी वजह से साइकिल जो होती है वो बिगड़ जाती है, आगे पीछे होती है। Irregular ovulation can also cause small fluid filled sac to develop on your ovary. अगर ओव्यूलेशन प्रॉपर नहीं है तो एक बन के आ गया, फिर दूसरा बन रहा है, वो बाहर तो निकल नहीं रहा, लगातार फॉलिकल्स बनते जा रहे हैं, अंडे को बनाते जा रहे हैं, लेकिन वो अंडे बाहर नहीं आ रहे हैं, तो बहुत सारे सिस्ट जैसे दिखाई देने पड़ जाते हैं, ठीक है ना। High androgen also causes acne, जब एंड्रोजन बहुत ज्यादा होता है मामला तो ऐसी फीमेल्स में मुहासे कई बार बहुत ज्यादा होते हैं। And excess hair growth in womens, ठीक है, और काफी ज्यादा जो होती है, ये यहाँ पे हटा देंगे इसको, जो हेयर की ग्रोथ होती है, हेयर ग्रोथ समझते हो ना, देखा होगा कुछ वुमेन्स में देखा होगा काफी ज्यादा हेयर्स रहते हैं, तो वो हेयर्स बेटा, अच्छा जरूरी नहीं है कि एंड्रोजन का लेवल किसी में थोड़ा सा कम है, किसी में ज्यादा है, किसी में बहुत ज्यादा है, जिसका बहुत ज्यादा है, कई बार तुम लोगों ने कुछ केस देखे होंगे, पिक्स वगैरह देखे होंगे कि वुमेन्स के दाढ़ी निकल आई है, तो कुछ नहीं है, यही केस होता है, एंड्रोजन का लेवल बढ़ जाता है उनकी बॉडी में तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। फिर है इंसुलिन रेजिस्टेंस। अब देखो दूसरा रोल क्या है, इंसुलिन रेजिस्टेंस हम लोग पढ़ चुके हैं, ये भी pharmacotherapeutics में हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। क्या होता है इंसुलिन रेजिस्टेंस? हमारी बॉडी इंसुलिन को, आ, इंसुलिन का इफेक्ट हमारी बॉडी पर नहीं पड़ता, एक तरह से हम यूं कह लें, मतलब इंसुलिन निकल तो रहा हमारी बॉडी में, लेकिन वो ग्लूकोज के लेवल को डाउन नहीं कर पा रहा है। And increase in insulin, insulin level. अब क्या होता है, ये साइज तुम लोगों को याद हो, मैंने बताया था, जब ग्लूकोज का लेवल डाउन नहीं होता तो हमारी बॉडी सेंस करती है कि ग्लूकोज हमारी बॉडी में ज्यादा है, तो वो और इंसुलिन निकालता है, है ना, याद आया कुछ? इंसुलिन रेजिस्टेंस चेक करो उसको, तो वो और इंसुलिन निकलता है, तो इस तरीके से हमारी बॉडी में ग्लूकोज भी बढ़, ग्लूकोज तो है ही उतना क्योंकि इंसुलिन काम नहीं कर पा रहा वहां पर, और इंसुलिन का लेवल भी बढ़ता जा रहा है क्योंकि हमारी बॉडी में ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ है तो बॉडी इंसुलिन लेवल को भी निकालती जा रही है, तो इंसुलिन लेवल बढ़ गया है। इंसुलिन लेवल बढ़ने की वजह से causes your ovaries to make and release male hormone. अब इंसुलिन लेवल बढ़ जाने की वजह से ओवरी से मेल हार्मोन एंड्रोजन निकलना स्टार्ट होता है, एंड्रोजन बढ़ेगा तो फिर वाली प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। Increase male hormone suppress ovulation, जो मेल हार्मोन बढ़ जाता है वो ओव्यूलेशन नहीं होने देगा, and contribute to other symptoms of PCOS, और PCOS के कुछ और सिम्टम्स है उसमें वो अपना रोल प्ले करने लगेगा। Insulin resistance means your body does not process insulin correctly. Insulin resistance का मतलब क्या है, यहां थोड़ा सा मैंने फिर बताने की कोशिश की है कि इसका मतलब इंसुलिन को करेक्टली प्रोसेस नहीं कर रही है, leading to high glucose level in your body, in your blood, ठीक है ना। तो इसकी वजह से मैंने बताया ग्लूकोज लेवल हाई होता है, जो इंसुलिन निकल के आया वो उसको कम नहीं कर पा रहा है, तो हाई ग्लूकोज लेवल सेंस करती है हमारी बॉडी और, और इंसुलिन निकाल देती है। अब इंसुलिन बढ़ गया है तो एंड्रोजन लेवल भी बढ़ जाता है। क्लियर है? अब हैविंग ओवरवेट और obesity can also contribute to insulin resistance. अब देखो ओवरवेट होने की वजह से इंसुलिन रेजिस्टेंस, तो यहां पे देखो सबसे पहला कारण हमने क्या पढ़ा, मेल हार्मोन एंड्रोजन, तो यहां पर इस तरह से याद करेंगे। ओबेसिटी, ओबेसिटी की वजह से क्या हो जाती है, इंसुलिन रेजिस्टेंस। इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या क्रिएट करेगा, इंक्रीज एंड्रोजन प्रोडक्शन, इंक्रीज क्या कर देगा, एंड्रोजन, और एंड्रोजन अपना खेल खेल रहा है यहां पर। तो इस तरीके से सीक्वेंस याद कर लेंगे, ठीक है ना। अब और देखें जरा आगे, हम्म, ओके, लो ग्रेड इन्फ्लेमेशन, आगे वही लाइन लिखी हुई है, एंड एलिवेटेड इंसुलिन लेवल, जो एक इंसुलिन लेवल बढ़ा हुआ है, even your blood glucose is normal, अगर तुम्हारा ब्लड ग्लूकोज नॉर्मल है तो भी अगर इंसुलिन लेवल बढ़ा हुआ है कैन इंडिकेट इंसुलिन रेजिस्टेंस, तो यह भी इंसुलिन रेजिस्टेंस को इंडिकेट कर सकता है, ठीक है ना। अब लो ग्रेड इन्फ्लेमेशन का मतलब क्या है, people with PCOS tend to have chronic low grade inflammation, मतलब उनकी बॉडी में हल्का हल्का इन्फ्लेमेशन बहुत लंबे समय से रहता है, हल्का फुल्का शरीर में दर्द रहेगा, बुखार जैसा रहेगा, बहुत लंबे समय से रहता है, तो हल्का लो ग्रेड इन्फ्लेमेशन बॉडी के अंदर रहता है लगातार। Your health care provider can perform blood test that measure level of C reactive protein या CRP and white blood cells, जो कि इन्फ्लेमेशन को दर्शाएंगे, which can indicate the level of inflammation in your body, जो कि तुम्हारी बॉडी में किस लेवल का इन्फ्लेमेशन है उसको वो रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये लो लेवल का इन्फ्लेमेशन है या ओबेसिटी हो गई या इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गया, ये सब मिलकर के अल्टीमेटली क्या कर रहे हैं, PCOS को क्रिएट कर रहे हैं। आगे आते हैं पैथोजेनेसिस देख लें, तो अब यहाँ पे हमारे लिए चीजें समझना आसान हो जाएंगी थोड़ी सी, फटाफट देख लें। जेनेटिक ससेप्टिबिलिटी, PCOS, कॉन्कॉर्डेंस, ठीक है, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है हमको, यहाँ पर केवल क्या लिखेंगे, जेनेटिक ससेप्टिबिलिटी, ठीक है, 71% इन मोनोजाइगोटिक ट्विन, 34% इन डाइजाइगोटिक ट्विन, ये लिख दिया कि अगर ट्विन के केस में होगा तो ऐसा होगा, अदरवाइज ठीक है। जेनेटिक होने की वजह से क्या हो जाएगा, इंसुलिन रेजिस्टेंस इंक्रीज कर जाएगा, इंसुलिन प्रोडक्शन इंक्रीज कर जाएगा। अच्छा, इसमें से तुम एक चीज भी कर सकते हो, क्या मैंने यहाँ पे सारी चीजें दिखा दी हैं, एक चार्ट मिल गया था मेरे को तो मैंने दिखाया है। तुम सीधा क्या करोगे, ये लिखोगे जेनेटिक, उसके बाद ये लिखोगे, फिर क्या आ जाओगे सीधा यहां पे, यहां आ जाओ, increase theca cell make increase androgen, जो थेका सेल्स होते हैं जो पाए जाते हैं, ठीक है, ओवरी के अंदर, वो क्या करेंगे, एंड्रोजन का प्रोडक्शन बढ़ा देंगे। स्टेट ऑफ हाइपर एंड्रोजेनिज्म, एक स्टेट आ जाएगी जब एंड्रोजन बहुत ज्यादा हो जाएगा। Increase androgen and oestrogen too early in menstrual cycle, बहुत जल्दी ही एंड्रोजन और एस्ट्रोजन बढ़ जाएंगे। और early suppression of FSH, follicular stimulating hormone का सप्रेशन हो जाएगा, यानी कि पूरी तरीके से ग्रो नहीं कर पाएंगे। सेसेशन, रुक जाना किसका, फॉलिक्यूलर ग्रोथ का रुक जाएगा, जो फॉलिक्यूलर थे जो पूरे ग्रो होने चाहिए थे उसके अंदर से ओव्यूल निकलना चाहिए था तो ग्रो ही नहीं हो पाएगा, तो ओवम क्या निकलेगा, ओव्यूल निकलना चाहिए था। फॉलिकुलर ग्रोथ था ना, जो फॉलिकुलर था उसके अंदर ओवम था हमारा, इसको निकल के बाहर आना था, ये जो फॉलिकल है वो पूरा ग्रो ही नहीं कर पाया, तो क्या हुआ, ओवुलेशन बाहर होगा नहीं, यानी कि ये ओवम बाहर नहीं आएगा। अनप्रेडिक्टेबल ओवुलेशन अब कब होगा पता नहीं, जिसकी वजह से polycystic ovary और इरेगुलर मेंस्ट्रुएशन हो जाता है। तो जरूरी नहीं है कि यहां पर जो दाएं बाएं सब लिखे हुए हैं तुम सब करो, एक चेन ये होगी तुम्हारे पास, यहां से ये, यहां से ये, और अगर इतना भी लिख के आओगे तो भी चल जाएगा, ठीक है ना, जरूरी नहीं है। दूसरी चेन में समझाता हूं, दूसरी चेन यहां पे लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसका सेकंड अगर रास्ता देखें हम लोग तो जेनेटिक ससेप्टिबिलिटी से क्या होगा, intraperitoneal cavity accumulates visceral fat and secreting. ये विजरल फैट जो हमने कहा था ना ओबेसिटी में क्या होता है, बॉडी में फैट जमा हो जाता है ज्यादा मात्रा में, तो जब बॉडी में ज्यादा मात्रा में फैट जमा होगा, फैट हो जाएगा, तो ये जो फैट है यहां पर क्या होगा, सिक्रीट करना स्टार्ट करेंगे, इंक्रीज ईस्ट्रोजन, ठीक है ना। ईस्ट्रोजन का लेवल क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, ईस्ट्रोजन का लेवल बढ़ेगा तो increase pituitary production of luteinizing hormone. अब ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ईस्ट्रोजन, बेटा मैंने कह रहा हूं जो स्पर्मेटोजेनेसिस, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो एचएपी का पढ़ा हुआ वाला पार्ट पढ़ लेना, तो ये सारी चीजें आसान रहेंगी, वरना यहाँ पे एक एक चीज को वापस से एक्सप्लेन करना बहुत लेंदी हो जाएगा चैप्टर ये, ठीक है। इसकी वजह से क्या होगा, increase serum LH compare to FH, जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है वो ज्यादा हो जाएगा compare to follicular stimulating hormone. इसकी वजह से क्या होगा, decrease in conversion of testosterone to estrogen by FSH activated granulosa cell. अब ग्रेनुलोसा सेल्स आ गए यहाँ पर, बेटा टर्मिनोलॉजी है, अगर ये सारे टर्म्स डिफिकल्ट लगते हैं तो ये एक अपना सिंपल ऐसे करके ये एक लिख के चले आना, बाकी सब यहाँ से हटा देना, फिर कहानी यहाँ से यही स्टार्ट हो जाएगी, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ नीचे वाली, ठीक है ना। तो कई सारे रास्ते हैं, चाहे ये वाला रास्ता याद कर लो, चाहे ये वाला, ये इंसुलिन वाला ज्यादा बेटर है, ठीक है ना, आसान है, यहाँ से लेके यहाँ आ गए फिर नीचे चले गए, तो कोई भी एक रास्ता अपना सकते हो या इसको सिंपल कर सकते हो। ऊपर क्या लिख, लिख सकते हो, अगर तुम्हें ये चार्ट डिफिकल्ट लगता है तो इसको जेनेटिक ससेप्टिबिलिटी लिख करके एक, दो और तीन, फिर कहा क्या हो रहा है, इस तरीके से अलग से एक चार्ट मेंशन करके अलग से प्रिपेयर कर सकते हो। मैं सिर्फ तुमको गाइड कर रहा हूं कि किस तरीके से करना है। इसके तीन चार तरीके हैं, ठीक है, एक तरीका ये है, एक तरीका ये है, जो तुमको आसान लगे उसी हिसाब से बना लेना, बिल्कुल ऐसी बनाने की कोशिश मत करना, कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। बात समझ में आ गई? कोई एक तरीका भी मेंशन करोगे, जैसे मैंने बताया केवल ये वाला तरीका भी मेंशन करोगे, genetic susceptibility, increase in insulin, और फिर यहां आ जाओ, और यहां से फिर यहां आ जाओ, और यहां पॉलीसिस्टिक ओवरी खत्म, ठीक है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें अगर हम लोग तो ओलिगोमेनोरिया। अच्छा, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन को करने से पहले कुछ टर्म समझ लें। ओलिगोमेनोरिया क्या होता है? Irregular and inconsistent menstrual blood flow in a women. Womens के अंदर जो मेंस्ट्रुअल ब्लड फ्लो होता है इनकंसिस्टेंट, एक सीक्वेंस में नहीं होगा, ठीक है ना, इरेगुलर रहेगा। एमनेरिया हो सकता है, एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुअल पीरियड हो सकते हैं। एमनेरिया का मतलब हर्स्यूट, हर्सुटिज्म का मतलब condition in women that results in excessive growth of dark और कोर्स हेयर, बड़े हार्ड सा काले काले बाल चेहरे पे या बॉडी में ग्रो कर सकते हैं। मेल लाइक पैटर्न, जैसे कि मेल में होते हैं, चेहरे पे, चेस्ट पे, पीठ में, ठीक है ना। Seborrhoea a common skin condition that mainly affect your scalp, यहाँ पे खोपड़ी पे एक खास तरह की स्किन कंडीशन होती है, ये कंडीशन क्रिएट हो सकती है। Binge eating, frequently consume unusually large amount of food and feel unable to stop eating. ऐसा हो सकता है आपको बिंज ईटिंग का मतलब क्या होता है, आप बहुत ज्यादा खाना खाएंगे और पेट खाली लगेगा। ये कुछ टर्म्स मैंने क्यों दे दिए, क्योंकि क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के अंदर क्या क्या आने वाला है। पहला क्या है, मेंस्ट्रुअल डिसफंक्शन के अंदर हमको ओलिगोमेनरिया और एमनेरिया मिलेगा। हाइपर एंड्रोजेनिक स्किन सिम्टम्स के अंदर हर्सुटिज्म, एक्ने और सेब्रिया मिलेगा। अब समझ में आ रहा है? तो ये सारे टर्म्स मैंने पहले यहाँ डिफाइन कर दिए। अगर इनफर्टिलिटी की बात करें तो किस किस कैटेगरी में आ जाएगा, difficulty in achieving pregnancy, pregnancy नहीं होगी जल्दी से। Adverse pregnancy outcome such as risk of miscarriage और जेस्टेशनल डायबिटीज, प्रेगनेंसी के दौरान या तो मिसकैरेज हो जाएगा या डायबिटीज हो जाएगी आपको। Clinical elements of metabolic syndrome, obesity या वेट इशू आ सकता है, टाइप टू डायबिटीज हो सकती है। मेंटल हेल्थ की बात करें तो आप डिप्रेशन में जा सकते हैं, एंजाइटी और बिंज ईटिंग हो सकती है। तो ये आपकी कैटेगरीज हैं। मेंस्ट्रुअल की बात करेंगे तो मेंस्ट्रुअल में ये प्रॉब्लम हो सकती है। हाइपर एंड्रोजेनिक यानी एंड्रोजन की बात करेंगे तो ये वाली प्रॉब्लम हो सकती है। इनफर्टिलिटी की बात करेंगे तो ये वाली प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये मैंने टर्म्स यहाँ पहले बता दिए कि इसका मतलब क्या है। तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो एक्चुअल में जो डिजीज हैं, डिजीज तो मेरे पास यही है, ये सारी डिजीज हैं, ये नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा, लेकिन ये डिजीज किस कैटेगरी में आती है वो यहाँ मेंशन है। ये सारी डिजीजें ये तुमको लिख के आनी है और इसको चाहो तो एक एक लाइन में एक्सप्लेन कर सकते हो। नाउ नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, तो यहाँ पे सबसे बड़ा तो यही है कि आप वेट लॉस करें, ठीक है, कुछ डाइटरी मॉडिफिकेशंस कर लें, जैसे कि रिड्यूस सीएचओ और लो ग्लाइसेमिक लोड डाइट लें, ठीक है, लो स्टार्च लें, लो डाइटरी डेयरी डाइट यानी कि दूध वाली चीजें कम लें, मेडिटेरियन डाइट जो होती है उसको कम कर दें, nutritional supplement omega three fish oil को खाएं, इनोसिटॉल यानी कि विटामिन बी एट खाएं, हर्बल सप्लीमेंट्स खाएं, एक्सरसाइज करें, योगा करें, एक्यूपंचर से ट्रीटमेंट हो सकता है और ऑस्टियोपैथिक मैनिपुलेटिव ट्रीटमेंट हो सकती है। ये क्या चीज होती है, ऑस्टियोपैथिक मैनिपुलेटिव थेरेपी क्या करती है, treat condition that affect every system in the body. ये हर एक सिस्टम को ठीक करती है बॉडी के अंदर, including the musculoskeletal system, digestive system, nervous system and immune system. तो ये जो है ओएमटी, ये लगभग सबको ठीक करती है, तो इसको भी ठीक करती है। तो इसीलिए ये नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट है, इजीली याद हो जाएंगे, ठीक है ना। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें तो यहां पर हम लोग मेनली क्या करते हैं, कुछ ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव का इस्तेमाल कर लेंगे। कब, अगर आप प्रेगनेंसी नहीं चाह रहे हैं, कपल है, कोई शादीशुदा जोड़ा है और वो प्रेगनेंसी नहीं चाह रहा और उसको PCOS है, तो उस केस में हम लोग ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव का इस्तेमाल करते हुए इसको क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। देन हमारे पास क्या है, कुछ गोनाडोट्रोपिन है, क्लोमिफिन है, गोनाडोट्रोपिन्स हैं, ठीक है, मेटफॉर्मिन है, ये डायबिटीज के लिए आ जाएगी तुम्हारे पास, ठीक है, स्पाइरोनोलैक्टोन है, ये हर्सुटिज्म के लिए आ जाएगा, पायोग्लिटाजोन है, ये भी अगेन क्या है, डायबिटीज वाला कॉन्सेप्ट है। तो कुछ ड्रग्स हैं, क्या क्या काम करेंगे, ठीक है, क्या डोज रहेगी, डोज और इसे याद करने की जरूरत नहीं है। ओवुलेशन इंडक्शन में ये काम करता है, ठीक है, ओवुलेशन इंडक्शन में ये भी काम करता है, एंड्रोजन अगर एक्सेस हो जाएगा तो ये काम करेगा। तो इस तरीके से किस किस कंडीशन में हम क्या क्या ड्रग्स देंगे, तो ये ड्रग्स हमको मेनली याद कर लेनी है, ठीक है ना, समझ में आ गया।
कौन कौन से हैं? Oral contraceptives, clomiphene, gonadotropins, metformin, spironolactone, pioglitazone और रोजिग्लिटाजोन। ये हम लोगों ने डायबिटीज वाले केस में दवाइयां भी पढ़ रखी हैं ये। ओके, बात बाकी इसमें आगे पढ़ सकते हो, बट वो अपने मतलब का नहीं है। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में हमें ड्रग्स और उसके क्या इफेक्ट होते हैं वो इतना तक याद करने से काम हो जाएगा अपना। ओके, ये अपना छोटा सा लेक्चर, छोटे मोटे लेक्चर ये अपना खत्म हो जाता है। तो बेटा ध्यान रखना है, करना क्या है, हमको केवल पढ़ लेना है, चीजों को याद करना है और रिवाइज करते रहना है। बिना रिवीजन के चीजें भूल जाओगे, जो चीज अभी अच्छे समझ में आ गई है या जो चीज दिमाग में सेट है वो दो दिन बाद दिमाग से उतर जाएगी। रिवीजन पक्का करें, बिना रिवीजन के कुछ हासिल नहीं होगा। ओके, पढ़ाई करोगे ना? Good, all the best.